आदाब नमस्कार QNS News आप सभी का स्वागत करता है अपनी इस पेशकश में और मैं हूँ आंचल मिस्कीन कुछ समय पहले जब क्लास 4 जॉब आप्लिकेशन निकली थी तो उसकी मिनिमम और मैक्सिमम रिक्वाइड क्वालिफिकेशन पर सवाल उठाए गए तो जब यह मसला जम्मू और कशमीर और विक्वाइड लड़ा के पहाँचा तो इस पर उनका कहना था कि किसी पटिकुलर पोस्ट की लिए जो qualification specify की गई है तो ऐसा हो सकता है कि उस post के लिए higher qualification के candidates suitable ना हो और उस हिसाब से employer की समझ से लिया हुआ फैसला जिसमें higher qualification को exclude किया गया है तो वो definitely justified है रिपोर्ट के अनुसार जस्टिस संजेधर और जस्टिस अली मुहमद मागरे की bench ने पाया कि क्लास 4 की posts के लिए minimum और maximum qualification के criteria में metric और 10 प्लस 2 को mention करना ना तो irrational है ना unreasonable है और ना ही मनमाना है रिपोर्ट में ये लिखा था कि essentially court एक appellant द्वारा दायर एक letter patent appeal से निपट रहा था जिसमें single judge के आदेश पर सवाल उठाया गया था जिसमें उन्होंने कहा था कि high qualification वाले aspirants apply करने के लिए इसमें eligible नहीं है क्योंकि advertisement notice minimum और maximum qualification already mention कर रहा है इसके साथ रिट court ने घोशित किया था कि appeal करता जम्मू और कश्मीर public service के एक class 4 के attendant post के लिए आयोग्य था यानि over qualified था और इसी लिए इस concerned post के लिए apply नहीं कर सकता रिपोर्ट की शुरुवात में ये कहा गया था कि court ने इस बात को पहले ही कहा है कि जम्मू और कश्मी पब्लिक सर्विस में class 4 के पदों पर नियुकती जम्मू कश्मीर appointment to class 4 special recruitment rules 2020 के अनुसार ही होनी चाहिए court ने ये भी नोट किया कि एक government notification जो class 4 के post की recruitment के purpose के लिए जारी की जाती है उसके लिए minimum और maximum qualification metric और 10 प्लस 2 होगी तो यही same notification इसी advertisement notification में भी mention किया गया था importantly किसी specific post के लिए qualification specify करने के लिए employer के discretion पर court ने कहा कि किसी भी post के लिए suitability और qualification एक employer को decide करना होता है और court इसमें तब तक interfere नहीं कर सकता जब तक ये ना पाया जाए कि policy decision किसी भी तरह से irrational है या मनमाना है तो class 4 के appointment के इस मसले पर court ने ये कहा कि निर्धारित 10 प्लस 2 से higher qualified candidate कई कारणों से इस post के लिए suitable नहीं हो सकता पहला ये कि highly qualified candidate उस स्थिती में नहीं हो सकता जो class 4 करमचारी द्वारा किये जाने वाले आवश्यक कामों को पूरा करने की स्थिती में हो दूसरा कि अगर ऐसे highly qualified candidates को less qualified candidates के साथ compete करने की permission दी जाए तो ये साफ है कि वो उनसे उपर ही score करेंगे और अपेक्षित योगिता रखने वाले उमीदवारों की जगा वो चुने जाएंगे और तीसरा कारण ये है कि अगर highly qualified aspirants का selection हो जाता है तो वो हमेशा एक बहतर नौकरी की तलाश में रहेंगे और जैसे ही उन्हें कोई better post के लिए select किया जाएगा तो वो उस class 4 की post को छोड़ देगा जिस वजह से सारा selection process useless हो जाएगा और फिर वही होगा कि इस स्थिती को नजर में रखते हुए employer को फिर re-advertisement और refilling के process को दोराना होगा यानि के समय और पैसे दोनों की बरबादी होगी इन सब के अलावा इस मसले पर court ने chief manager पंजाब national bank और अन्य बनाम अनीत कुमार दास के मामले में supreme court के फैसले का भी reference दिया जिसमें ये देखा गया था कि bank में प्यून की post के लिए बारभी पास की eligibility justified है जो कि bank द्वारा लिया गया एक conscious decision है और किसी भी highly qualified candidate को इस के लिए किसी भी तरह से eligible नहीं माना जा सकता और आखिर में इस appeal को dismiss करते हुए court ने कहा कि वो यही express करना चाहते हैं कि हर post के लिए जरूरी नहीं कि highly qualified candidates suitable हो और अगर highly qualified candidates को किसी post से exclude किया जाता है तो वो उसे गलत नहीं ठहराया जा सकता और नहीं उसे illegal या विकृत कहा जाएगा court के इस तरह के order से उनकई सवालों को एक detailed explanation मिली जिसमें ये कहा जा रहा था कि ये process irrational है और खेर कुछ हद तक ये सही भी है क्योंकि हमारा ख्याल है कि किसी MA, MA, CA, PhD scholar को class 4 attendant के तोर पर नौकरी देने में employer को ही शरम आ सकती है क्योंकि ऐसी qualifications की requirement और capability next level होती है और ये both ways एक awkward situation create कर सकता है पर हाँ यहाँ ये कहना जरूरी है कि अगर ये situation आज आ रही है तो इसका कारण unemployment और lack of job opportunities है और हमने हमारे कल के ही report में ये बात बताई कि अकेले जम्मू कश्मीर का unemployment rate national unemployment rate से कहीं ज्यादा है यानी 22.2% है तब ही highly qualified candidates मजबूर हैं इस situation को सरकार ही job opportunities create करके ठीक कर सकता है अब यहाँ देखना ये है कि समय के साथ इस issue को solve करने के लिए सरकार का इस और क्या plan of action रहता है तो इसी बात के साथ दोस्तों हमारी आज की इस report में सिर्फ इतना ही हम फिर हाजर होंगे आप सभी के सामने किसी और मुद्दे के साथ तब तक के लिए बाकी खबरों के लिए आप सभी बने रहें QNS News के साथ और मुझे दीज़े अजाज़त नमस्कार